इलावाद हाई कोर्ट ने कहा है कि लिव इन रिलेशन्शिप तूटने के बाद महिला का समाज में अकेले रहना कठिन है भारतिय समाज लिव इन को मानिता नहीं देता लिव इन रिलेशन्शिप में रहने वाली महिला के पास एफाय दर्ज कराने के अलावा अन्य कोई विकल्प नहीं बचता फिलहाल कोर्ट में आरोपित की जमानत मंजूर कर ली है यह आदेश न्यायमूर्ती सिधार्थ ने दिया है पीडिता शादी शुदा है उसके दो बच्चे हैं वो याची के संपर्क में आई और लिव इन में रहने लगी जब गर्भवती हो गई तो उसने शादी करने का दबाव बनाया जिस पर आरोपित के इंकार करने पर उसने दुशकर्म वन्यास भन के आरोप में शिकायत दर्ज कराए याची ने पीडिता का आपत्ति जनक विडियो उसके पूर्व पती को भेज दिया इसके कारण उसने साथ रहने से इंकार कर दिया आरोपित का कहना था कि पीडिता बालिग है लिव इन की सहमती थी उसने शादी का वायदा कर लिव इन रिलेशन्शिप नहीं बनाए वो फरजी अपराद के केस में नवंबर 22 से जेल में बंध है जमानत पर रिहा किया जाए जिस पर कोर्ट में जमानत मंजूर कर ली है